गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे व्यवस्था सिद्धांत या प्रणाली दृष्टिकोण, Systemsapproach. लास्ट थ्योरी है ये। संगठन या प्रशासन के सिद्धांतों की बात कर रहे हैं हम लोग। <clears throat> संगठन के सिद्धांतों को तीन भागों में विभाजित करते हुए हम अध्ययन कर रहे हैं, क्लासिकल, नियो क्लासिकल और मॉडर्न थ्योरीज, या दूसरे शब्दों में थीसिस, एंटी थीसिस और सिंथेसिस। जो ये तीन कैटेगरी हैं, तीनों में कुछ बेसिक डिफरेंस हमने देखे हैं। जो क्लासिकल थ्योरीज हैं उन्होंने संगठन के एक पक्ष, संरचना, तकनीक, औपचारिक, यांत्रिक, इन चीजों पर बल दिया और फिर संगठन को कार्यकुशल बनाने के सुझाव दिए। जो एंटी थीसिस या नियो क्लासिकल ग्रुप है, एकदम विपरीत विचारों का प्रतिपादन किया। उसने संगठन में कार्यरत व्यक्ति, उसके फीलिंग्स, उसकी इमोशंस, अनौपचारिक संगठन, मानवीय दृष्टिकोण, इन सब चीजों पर बल दिया और फिर संगठन की कार्यकुशलता की बात की। और तीसरा ग्रुप मॉडर्न या सिंथेसिस ग्रुप, जिसने इस वास्तविकता को समझा कि न सॉरी थीसिस ग्रुप अपने आप में कंप्लीट है और न एंटी थीसिस, दोनों ने ही संगठन या व्यवस्था के एक-एक पक्षों की बात की है। अगर वास्तव में हमें संगठन को कार्यकुशल बनाना है तो सभी पक्षों को एक साथ लेकर चलना होगा। और सिंथेसिस ग्रुप में उस क्रम में हमने देखा व्यवहारवादी सिद्धांत आया, बिहेवियरल अप्रोच, चेस्टर बर्नार्ड लेके आए। उसमें उन्होंने औपचारिक अनौपचारिक की पूरकता पर बल दिया, आर्थिक सामाजिक दोनों तरह के प्रेरणाओं की बात की, या सहभागी प्रबंध में भी हमने उसी तरह की प्रवृत्तियां देखी। और जो ये सबसे लास्ट थ्योरी है, व्यवस्था सिद्धांत या प्रणाली दृष्टिकोण, सबसे आधुनिक सिद्धांत है। स्क्रीन पे देखिए लिखा है, सबसे आधुनिक और सबसे व्यापक सिद्धांत है। पीछे के जितने सिद्धांत हैं इसने बस उन सभी सिद्धांतों को आपस में मिलाया है, उनका एकीकरण किया है। स्वाभाविक सी बात है कि आधुनिक है, व्यापक है, इसलिए सबसे स्वीकृत और मान्य सिद्धांत भी यही सिद्धांत है। इसने पीछे के जितने सिद्धांत थे, एक पक्षीय सिद्धांत थे, उन सबको आपस में जोड़ दिया है।
व्यवहारवाद या सहभागी प्रबंध ने काफी हद तक उस काम को पहले ही कर दिया था कि उन पक्षों को एक साथ जोड़ा था, लेकिन एक तरह से कहा जाए कि जो भी उनमें भी थोड़ी बहुत कमियां रह गई थीं उन सबको दूर करते हुए व्यवस्थावाद ने सारे सिद्धांतों की जो अच्छी बातें थी उनको आपस में मिलाया, अपने आप में एक संपूर्ण और समग्र सिद्धांत बन गया व्यवस्था सिद्धांत। हाँ, अलग से सिद्धांत में किसी विद्वान का योगदान हमें नहीं पढ़ना है, क्योंकि ऐसा सच किसी विद्वान का योगदान है भी नहीं। हमने इसके पहले देखा कि जो व्यवहारवादी विद्वान हैं वही सब व्यवस्थावादी विद्वान भी हैं। समय के साथ साथ उनके विचारों में ही कुछ सुधार, कुछ अपग्रेडेशन हुआ है। चेस्टर बर्नार्ड में ही हम देख के आए कि वो व्यवहारवादी विद्वान भी हैं और वो व्यवस्थावादी विद्वान भी हैं। उन्होंने संगठन में कार्यरत व्यक्ति के न केवल व्यवहार का अध्ययन किया, बल्कि संगठन को एक कोऑपरेटिव सिस्टम या सहकारी व्यवस्था के रूप में पहचानते हुए उसकी व्याख्या की। तो जितने व्यवहारवादी विद्वान वही सब व्यवस्थावादी विद्वान भी हैं, तो इसलिए व्यवहारवाद में अलग से कोई भी विद्वान हमें नहीं पढ़ना, तो इसलिए एक छोटी सी थ्योरी है, बस कुछ पांच छह विशेषताएं जो स्क्रीन पे आप देख रहे हैं, इतना ही है व्यवस्था सिद्धांत, अलग से कोई विद्वान इसमें पढ़ना नहीं होता है। तो देखिए आप, व्यवस्था सिद्धांत की विशेषताएं क्या हैं। व्यवस्था सिद्धांत दो आधारों पर संगठन का अध्ययन करता है। पहला और दूसरा पॉइंट देखें, दो आधारों पर व्यवस्था सिद्धांत ने संगठन का अध्ययन किया है। एक आधार है कि हम संगठन या प्रशासन को व्यवस्था माने तो जो संगठन के पांच तत्व हैं वो उसकी उपव्यवस्था की संज्ञा को प्राप्त करते हैं। और दूसरा, अगर हम पूरे बृहत सामाजिक व्यवस्था को व्यवस्था मान लें तो संगठन या प्रशासन उसकी एक उपव्यवस्था बन जाता है। व्यवस्था सिद्धांत संगठन की तुलना करता है मानव शरीर से। व्यवस्था सिद्धांत संगठन की तुलना करता है साइकिल से। तो सबसे पहले थोड़ा मानव शरीर के संदर्भ में समझें इस बात को, और तब फिर हम प्रशासन के संदर्भ में देखेंगे यही बात।
वास्तव में व्यवस्था सिद्धांत जीव विज्ञान में ही पैदा हुआ है और वहीं से ये दूसरे सब्जेक्ट्स में इंपोर्ट किया गया, हमने भी अपने विषय में वहीं से लिया है। तो मूलतः ये जीव विज्ञान की थ्योरी है और इसीलिए मानव शरीर के संदर्भ में इस थ्योरी की व्याख्याएँ देखने को मिलती हैं। मानव शरीर को अगर हम व्यवस्था मान लें तो आप देखिए मानव शरीर का निर्माण कई अंगों और अंग तंत्रों से मिलकर हुआ है। उन्हें हम उस शरीर रूपी व्यवस्था की उपव्यवस्था कह सकते हैं। पाचन तंत्र, श्वसन तंत्र, उत्सर्जन तंत्र, जो जो कई सारे तंत्र हैं जिनसे मिलके शरीर बना है, आंख, नाक, कान, गला, हाथ, पैर, बहुत सारे अंग हैं जिनसे मिलके मानव शरीर रूपी व्यवस्था बनी है। शरीर अगर व्यवस्था है तो जो ये अंग और अंग तंत्र हैं ये इसकी उपव्यवस्था की संज्ञा को प्राप्त करते हैं। शरीर के जितने अंग, जितने अंग तंत्र हैं, आप देखिए सबके काम, सबकी भूमिकाएं अलग-अलग हैं। पाचन तंत्र का अलग, श्वसन तंत्र का अलग, उत्सर्जन तंत्र का अलग, या हाथ, कान, गला, पैर, जो भी सबके काम, सबकी भूमिकाएं अलग-अलग हैं। लेकिन, लेकिन ये सब परस्पर निर्भर हैं। शरीर का कोई अंग इस आधार पर शरीर से निकल के अलग हो जाए कि उसका काम या भूमिका तो अलग है, हम देखते हैं कि जैसे ही वो अंग शरीर से निकल के अलग होता है वैसे ही उसका अस्तित्व समाप्त हो जाता है। बहुत जरूरी काम और भूमिका है, लेकिन तभी तक जब तक वो बाकी अंगों से जुड़ा हुआ है। कोई भी अंग देख लें, अधिकतम शरीर से निकलने के बाद किसी भी अंग की जो अधिकतम उम्र है वो एक घंटा, दो घंटा, तीन, चार घंटा मैक्सिमम। आई डोनेट होते हैं आजकल तो हाथ पैर सबके प्रत्यारोपण होने लगे। और आप देखिए कोई व्यक्ति ब्रेन डेड हो गया, किसी की डेथ हो गई, वो अपने शरीर के अंग डोनेट करता है और अधिकतम बस इतना ही। गुर्दे, लीवर, कुछ भी देखें आप एक्स वाई जेड, अगर उस दो तीन घंटे जो भी एक तय समय है उतनी देर में अगर वो दूसरे व्यक्ति के शरीर में ट्रांसप्लांट हो जाते हैं तो ठीक है, अदरवाइज वेस्ट। मतलब शरीर का कोई अंग शरीर रूपी व्यवस्था से निकल के अलग हो जाए अपने ईगो, अपने अहम में कि अरे हमारा काम और भूमिका तो बड़ी महत्वपूर्ण है, तो सही बात है, है, लेकिन तभी तक है जब तक आप बाकी का हिस्सा है, बाकी से जुड़े हुए हैं। अदरवाइज दो तीन घंटे बस मैक्सिमम, उसके बाद आप भी खत्म हो जाएंगे, मर जाएंगे।
ना केवल जुड़े हैं बल्कि अपने प्रॉपर प्लेस पे जुड़े हैं। इवन केवल प्लेस भी चेंज हो जाएगी, अलग ना हो बाकी अंगों से, केवल प्लेस भी बदल जाए तब भी शायद वो काम, वो भूमिका ना रह जाए। आंख नाक कान जहां अभी लगे हैं अगर उनका प्लेस बदल दें तब भी शायद वो भूमिका ना हो उनकी जो अभी निभाते हैं। तो जुड़ा होना जरूरी है, अपनी प्रॉपर प्लेस पे जुड़ा होना जरूरी है, अगर वो जो महत्वपूर्ण भूमिका का दम भर रहे हैं उसको निभाना है तो। और प्लस प्लस इसके साथ साथ देखें, हम चाहते हैं कि हमारा शरीर स्वस्थ और कार्यकुशल हो, तो इसके लिए जरूरी है कि शरीर के जितने अंग और अंग तंत्र हैं वो सब उतने ही स्वस्थ और कार्यकुशल हों। ऐसा नहीं हो सकता कि शरीर के दो अंग स्वस्थ और कार्यकुशल रहें, दो अंग बीमार पड़े रहें और हम उम्मीद करें कि हमारा शरीर तो बहुत स्वस्थ और कार्यकुशल है। ऐसा नहीं हो सकता। शरीर के एक छोटे से हिस्से में देखिए चोट लगती है, दर्द होता है, असर पूरे शरीर की कार्यप्रणाली पर पड़ता है। छोटा सा सर्दी जुकाम हो जाए, सिर में दर्द हो जाए, हाथ पैर चलना बंद हो जाते हैं। इसीलिए कि सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, परस्पर निर्भर हैं। तो शरीर के स्वस्थ और कार्यकुशल होने के लिए जरूरी है कि हर छोटे से छोटा अंग, अंग तंत्र उतना ही स्वस्थ और कार्यकुशल हो। मुंह में, दांत में एक दर्द हो जाए तो देखिए छोटा सा शरीर का कितना सा पार्ट है, एक परसेंट भी नहीं है एक दांत, लेकिन पूरे शरीर को किस तरीके से वो रात भर सोने नहीं दे, थोड़ा सा दर्द हो जाए या कुछ तो। तो हर छोटे से छोटे अंग का उतना ही स्वस्थ और कार्यकुशल होना जरूरी। जो ये थ्योरी शरीर के ऊपर लागू हो रही है, बस इसी थ्योरी को अगर हम कॉपी कर दें प्रशासन के ऊपर, मानव शरीर की जगह संगठन या प्रशासन। अभी हमने कहा मानव शरीर व्यवस्था है, अब हम कहें कि संगठन या प्रशासन व्यवस्था है। और जिस तरीके से मानव शरीर की अंग और अंगतंत्र उपव्यवस्थाएं हैं, उसी तरीके से यहां कहें कि संगठन के जो पांच तत्व हैं वो उपव्यवस्था है। तो पहला देखिए वही पॉइंट हम बात कर रहे हैं कि संगठन या प्रशासन को व्यवस्था मान लें तो उसके जो पांच तत्व हैं वो उसकी उपव्यवस्था की संज्ञा को प्राप्त करते हैं।
और दूसरा कि हम पूरा जो ये बृहत समाज है हमारा, इसको हम सिस्टम व्यवस्था मान लें, मानव शरीर मान लें, भारतीय समाज। तो देखिए इसमें राजनीति है, धर्म है, अर्थ है, संस्कृति है और प्रशासन भी है। तो अब ये सब उसके अंग और अंग तंत्र या उपव्यवस्था हो जाएँगे। तो दूसरा वही लिखा है कि पूरे बृहत समाज को सिस्टम या शरीर मान लिया जाए। तो राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक, धार्मिक, सांस्कृतिक, भौगोलिक बहुत सारी उपव्यवस्थाएँ हैं, उन्हीं में एक उपव्यवस्था संगठन या प्रशासन है। तो दोनों आधारों पर अध्ययन है कि अगर हमने संगठन या प्रशासन को व्यवस्था माना तो उसके पांच तत्व उपव्यवस्था, और पूरे समाज को व्यवस्था मान लिया तो संगठन या प्रशासन उसकी एक उपव्यवस्था बन जाता है। थ्योरी बिल्कुल वही कॉपी करनी है कि शरीर के जितने अंग अंग तंत्र हैं सबके काम, सबकी भूमिका अलग अलग, लेकिन सब परस्पर निर्भर। शरीर के स्वस्थ होने के लिए हर अंग, हर अंग तंत्र का स्वस्थ और कार्यकुशल होना अत्यंत आवश्यक। साइकिल को व्यवस्था मान लीजिए आप, साइकिल व्यवस्था है तो देखिए साइकिल रूपी व्यवस्था के जो अंग हैं वो उसकी उपव्यवस्था की संज्ञा को प्राप्त करते हैं। हैंडल, पैडल, सीट, पहिया, कैरियर, जो जो देखिए साइकिल रूपी व्यवस्था की उपव्यवस्थाएं। अगेन देखिए आप, सबके काम, सबकी भूमिकाएं अलग अलग हैं। हैंडल का काम अलग है, पैडल का अलग है, सीट का अलग है, पहिए का अलग है, लेकिन अगेन सब परस्पर निर्भर है। साइकिल का कोई अंग अलग हो जाए कि हमारा काम या भूमिका तो अलग है, जैसी अलग होगा वैसे ही खत्म हो जाएगा। साइकिल की सीट कितना जरूरी काम है, लेकिन अगर साइकिल से निकाल दें तब उसका क्या काम रह जाएगा। कभी आपने ऐसा देखा हो कि साइकिल की सीट को घर के सोफे पे फिट किया गया हो? काम सोफे का भी वही होता है जो साइकिल में सीट का है, लेकिन साइकिल की सीट घर के सोफे पे फिट नहीं होती। काम तो देखिए दोनों का एक ही है। कभी साइकिल की सीट आप कार में स्टीयरिंग वाली सीट ड्राइवर सीट पे और ड्राइवर वाली सीट को आप साइकिल की सीट पे कभी नहीं फिट होते हुए देखेंगे आप। एक पर्टिकुलर सिस्टम के जब वो पार्ट हैं, उसके सब सिस्टम है, तो है उनका बहुत बड़ा उपयोग। और कई बार व्यवहार में भी देखिए आप, हम उस सिस्टम से अपने आप को बड़ा समझने लगते हैं। परिवार में लगता है कि अरे हम ही से तो चल रहा है पूरा परिवार, हम ही एक कमाने वाले की जो भी या या संगठन हो तो वहाँ आदमी को लगता है कि अरे हम ही से तो चल रहा है, हम नहीं रहेंगे तो क्या बचेगा? पॉलिटिकल पार्टी, ये नेताजी अलग हो गए, वो नेताजी अलग हो गए, क्या फ़र्क पड़ता है? तो आप सिस्टम के पार्ट रहेंगे तो आपका भी बड़ा उपयोग महत्व रहेगा और अपने आप को आप सिस्टम से बड़ा समझेंगे इस ईगो में कि नहीं, हम नहीं रहेंगे तो दुनिया खत्म, तो दुनिया तो आज तक किसी की नहीं रुकती। देखिए, परिवार का सबसे मेन कमाने वाला भी चला जाए तब भी परिवार चलता ही है, जैसे चलता है भैया। तो आप वो सिस्टम के पार्ट होके निभाते हैं बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका, सिस्टम से अलग होके ठीक है सिस्टम का जो भी हो, लेकिन सबसे पहले तो आपका ही अस्तित्व खत्म होना तय होता है। हैंडल का काम कितना ज़रूरी है, कभी साइकिल के हैंडल को हम कार में स्टीयरिंग की जगह तो फिट नहीं कर सकते, कार में स्टीयरिंग का काम भी वही होता है और साइकिल में हैंडल का भी वही, लेकिन उसी तरह से सब पैडल का अलग, पहिए का अलग, सबका अलग। साइकिल के पहिए को निकाल लें, साइकिल की चेन को निकाल लें, क्या काम रह जाएगा? हाँ, यूपी बिहार में एक काम है साइकिल के चेन का कि लोग हाथ में लपेट के, और अदरवाइज तो वो काम नहीं है उसका साइकिल की चेन का। गांव में बच्चों को खेलने के लिए कुछ नहीं है तो जरूर बेचारे वो साइकिल के पहिए को लेकर दौड़ाते रहें, वही एक उनके लिए खेलो, अदरवाइज तो कोई काम नहीं है उसका। तो सबके काम भूमिकाएँ हैं, बड़े जरूरी और महत्वपूर्ण हैं, लेकिन तभी तक जब तक कि वो बाकी अंगों से जुड़े हुए हैं। अलग होंगे तो उनका अस्तित्व खत्म हो जाएगा। और ना केवल जुड़े हैं, दूसरी बात कि अपने प्रॉपर प्लेस पे जुड़े हैं। साइकिल के हैंडल को जगह लगा होता है, वहाँ से निकाल के आप सीट के पीछे फिट कर दीजिए, तब भी उसका काम खत्म हो जाएगा। साइकिल की सीट को जहाँ लगी होती है वहाँ से निकाल के आप हैंडल पे फिट कर दीजिए, तब भी उसका काम खत्म हो जाएगा। तो पहली बात जुड़ाव जरूरी है, दूसरी बात अपने प्रॉपर प्लेस पे जुड़ाव जरूरी है, और तीसरी बात कि साइकिल को हमें स्वस्थ और कार्यकुशल बनाना है तो जरूरी है कि साइकिल के जितने अंग हैं सब स्वस्थ और कार्यकुशल हों, सीट नहीं लगा लें, पहियों में हवा नहीं हो और उम्मीद करें कि साइकिल बहुत अच्छी चलेगी। टेलर वेबर ने क्या किया, एल्टन मेयो ने क्या किया, यही तो किया। सीट नहीं लगा दो, पहियों पे ध्यान ही नहीं दो, पहियों में हवा भर दो, चैन में तेल हो ही नहीं, चैन में जंग लगी हो, कैसे होगा? तो अगर हम चाहते हैं कि साइकिल अच्छी चले तो सीट भी नहीं हो, पहियों में हवा भी पर्याप्त हो, चैन में तेल भी पड़ा हो, मतलब सारे अंग स्वस्थ और कार्यकुशल हों, तो यही थ्योरी तो संगठन और प्रशासन के लिए है। अब समझ गए होंगे आप पूरी थ्योरी की प्रशासन में क्या है व्यवस्था सिद्धांत।
कि संगठन रूपी साइकिल के अगर पांच अंग हैं, संरचना, तकनीक, व्यक्ति, वातावरण, उद्देश्य, तो सबके काम, सबके भूमिकाएं अलग-अलग हैं, ठीक है, लेकिन सब परस्पर निर्भर हैं। हमें संगठन रूपी साइकिल को स्वस्थ और कार्यकुशल बनाना है तो सबका एक साथ स्वस्थ और कार्यकुशल होना जरूरी है। विधियां भी वैज्ञानिक होनी चाहिए, नौकरशाही को भी आदर्श होना चाहिए, व्यक्ति की भावनाओं का भी ख्याल रखा जाना चाहिए, परिस्थिति के प्रभाव को भी देखा जाना चाहिए। सारे तत्व जब एक साथ स्वस्थ और कार्यकुशल होंगे तभी वास्तव में हम संगठन की कार्यकुशलता को सुनिश्चित कर पाएंगे। बस यही है व्यवस्था सिद्धांत। तो अब ये कह रहा है कि संगठन के सारे तत्वों का एक साथ अध्ययन कीजिए, मतलब जोड़ दिया इसने पीछे के सारे सिद्धांतों को कि नहीं। टेलर जिन्होंने केवल संरचना तकनीक का अध्ययन किया वो भी शामिल हो गए, वेबर जिन्होंने नौकरशाही का वो भी आ गया, और एल्टन मेयो ने जिन्होंने व्यक्ति की भावनाओं का वो भी, क्योंकि ये कह रहा है कि सबको एक साथ लेके चलो। अब हमें नहीं पता कि पांच तत्व हैं कि पचास तत्व, जितने हैं, जब तक आप सबको एक साथ लेके नहीं चलोगे, ऑर्गेनाइजेशन को एज ए होल एक, एक एकीकृत इकाई के रूप में नहीं देखोगे, आप ये तोड़ मरोड़ के चीजें देखोगे तो कभी अपने उद्देश्य को प्राप्त नहीं कर पाओगे। अप्रोच इंटीग्रेटेड होने चाहिए, सबको साथ लेके चलने वाली अप्रोच होगी, तभी संगठन और प्रशासन कार्यकुशल होगा। दूसरे में भी वही बात कि पूरे समाज को हम व्यवस्था मान रहे हैं, तो संगठन या प्रशासन उसकी एक उपव्यवस्था है। इस उपव्यवस्था का दूसरी उपव्यवस्थाओं से क्या संबंध है, परस्पर निर्भरता क्या है इनकी, जब तक हम वो नहीं देखेंगे तब तक भी हम संगठन और प्रशासन को कार्यकुशल नहीं बना पाएंगे। मतलब जो प्रशासनिक उपव्यवस्था है ये राजनीति से कैसे जुड़ी है, ये धार्मिक या आर्थिक से कैसे जुड़ी है, इनकी परस्पर निर्भरता क्या है, म्यूचुअल डिपेंडेंसी, हमें इसको भी जानना समझना होगा, तभी हम पूरे समाज को समझ पाएंगे और या तभी प्रशासनिक व्यवस्था को। देखिए अब क्लियर कट यहां खुली प्रणाली या ओपन सिस्टम है, ये मुंह खोल के ये बात कह रहा है कि जब तक आप सारे तत्वों का एक साथ अध्ययन नहीं करेंगे उसमें परिवेश भी है। जब तक आप प्रशासन का राजनीति धर्म अर्थ के साथ संबंध नहीं देखेंगे तब तक प्रशासन और संगठन कार्यकुशल नहीं होंगे। और इन्हीं को तो हमने प्रशासन का परिवेश कहा है, धार्मिक, आर्थिक, सामाजिक चीजों को। और यह मुंह खोल के कह रहा है कि आपको इन सबके परस्पर संबंध देखने पड़ेंगे।
राजनीति में भ्रष्टाचार है, आप सोचो प्रशासन ईमानदार हो जाए, कैसे संभव है? जब सचिव का बॉस मंत्री है और वो बेईमान है कि अपराधी खुद है, अपराधियों से मिला जुला है, आप उस पार्ट को छोड़ दो और केवल आप सोचो कि प्रशासन बड़ा एफिशिएंट हो जाए, ईमानदार कार्यकुशल, कैसे संभव है? तो अगर राजनीति प्रशासन से जुड़ी है, प्रभावित कर रही है, तो ये दोनों उपव्यवस्थाएं कैसे एक दूसरे से संबंधित हैं, बिना आप उनके संबंध और निर्भरता को जाने कैसे उम्मीद कर रहे हैं कि आप प्रशासन को सुधार दोगे कि कार्यकुशल बना दोगे? तो सोच व्यापक रखनी पड़ेगी, सबको साथ लेके चलना पड़ेगा, प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से जो जुड़ा है एक दूसरे से, जो प्रभावित कर रहा है, जब तक उतनी व्यापक सोच के आधार पर अध्ययन नहीं करेंगे तब तक संगठन की कार्यकुशलता को सुनिश्चित नहीं कर पाएंगे। तीसरा पॉइंट उन्हीं दो से जुड़ा है, व्याख्या हो गई हॉलिस्टिक अप्रोच, मतलब यही है कि चीजों को तोड़ मरोड़ के नहीं देखिए बल्कि संपूर्णता समग्रता में ही अध्ययन कीजिए। होल से हॉलिस्टिक मतलब सबको एक साथ लेके चलना। एक इकाई की जितनी उप इकाइयां हैं, जब हम उनके परस्पर संबंध और निर्भरता का अध्ययन करते हैं तो उसे हम हॉलिस्टिक अप्रोच की संज्ञा देते हैं। एक इकाई की उप इकाइयों के पारस्परिक संबंध और निर्भरता का अध्ययन तो देखिए हो ही रहा है वो। अगले दो पॉइंट जुड़े हैं एक दूसरे से, निवेश, प्रक्रिया, उत्पाद, इनपुट, प्रोसेस, आउटपुट और स्वचालित, साइबरनेटिक, और वो यहां चित्र के माध्यम से आप देखिए। एक है निवेश, यहां लिखा है एक दो तीन चार का मतलब, दो है प्रक्रिया, तीन है आउटपुट, चार है फीडबैक प्रतिपुष्टि, और जो चारों तरफ का ये सर्किल दिखाया जा रहा है ये है परिवेश। व्यवस्था सिद्धांत का कहना है कि कोई भी संगठन होता है वो समस्याएं और संसाधन इनपुट के रूप में बाह्य वातावरण से प्राप्त करता है। कोई भी संगठन या प्रशासन वैक्यूम में, निर्वात में काम नहीं करता। प्रशासन का अध्ययन उसके परिवेश के संदर्भ में ही होना चाहिए। क्यों? तो वही व्याख्या हो रही है, क्योंकि कोई भी संगठन या प्रशासन जो भी उसके पास समस्याएं और संसाधन हैं वो बाह्य वातावरण से ही इनपुट के रूप में प्राप्त करता है।
एक प्रक्रिया का आयोजन किया जाता है, उन समस्याओं के समाधान के लिए देखा जाता है कि कितने संसाधन हैं, कैसे हम इस समस्या का समाधान कर सकते हैं और एक आउटपुट की प्राप्ति होती है। एक हो गया निवेश, वही समस्याएं संसाधन, दो एक प्रक्रिया जिसके परिणाम स्वरूप तीन मतलब एक आउटपुट या निर्गत की प्राप्ति। उस आउटपुट को उसी बाहरी वातावरण को सौंप दिया जाता है जहां से समस्याएं और संसाधन इनपुट के रूप में प्राप्त हुए। धीरे धीरे फीडबैक मिलना शुरू होता है, लोगों की प्रतिक्रियाएं पता लगती हैं। भविष्य में ये फीडबैक भी इनपुट बन जाता है और इस तरीके से ये प्रक्रिया एक साइक्लिक रूप में या साइबरनेटिक स्वचालित रूप में निरंतर चलती रहती है। सरकार की जो भी योजनाएं हैं, वो स्वच्छ भारत हो, वो उज्ज्वला हो, वो और जो भी आयुष्मान भारत, बहुत सारी योजनाएं चल रही कुछ भी। समस्या थी देश में गरीबी की, बेरोजगारी की, गंदगी की और दुनिया भर की सारी समस्या है हमारे देश में। गंदगी की समस्या थी मान लीजिए, सरकार को समस्या भी इसी समाज ने दी। ऐसा तो नहीं है कि मोदी जब प्रधानमंत्री बने तो वो अपने साथ गंदगी लेके आए, वो तो इसी समाज ने उन्हें पीएम भी चुना और इसी समाज ने उन्हें पीएम चुनते साथ ही समस्या भी दे दी कि लो गरीबी भी, बेरोजगारी भी, ये भी, ये भी, ये भी, अब निपटो। और उसी समाज ने टैक्स के माध्यम से कुछ पैसा भी दे दिया कि लो ये पैसा है, ये समस्या है, निपटो, हमने तुम्हें बना दिया पीएम। तो समस्या भी उसी समाज से मिल रही है, परिवेश से, संसाधन भी वहीं से आ रहे हैं, प्रशासन के पास, संगठन के पास। उसका काम है कि देखे अच्छा गंदगी की समस्या है, कैसे इस समस्या का हल हो सकता है, तो एक प्रक्रिया का आयोजन, मंत्री, सचिव और दूसरे नीति आयोग जो जो बैठे हैं, बातचीत करें, देखें कि कैसे इस समस्या का हल कर सकते हैं, कितने हमारे पास बजट के माध्यम से संसाधन है, हजार करोड़ हैं कि दस हजार करोड़ हैं कि क्या है। और एक आउटपुट निकलता है कि स्वच्छ भारत मिशन शुरू करते हैं। एक आउटपुट मिल गया हमें स्वच्छ भारत अभियान। अब उसे लागू किया हमने, लागू किया तो धीरे धीरे हमें अब फीडबैक मिल रहे हैं कि अभियान जो समस्या थी उसके समाधान में कितना सफल हो पा रहा है या नहीं हो पा रहा है, क्या क्या दिक्कतें आ रही हैं, लोगों का पार्टिसिपेशन मिल रहा है, नहीं मिल रहा है, या और फीडबैक मिल रहा है।
अगले साल फिर समस्या है गंदगी। ऐसा तो है नहीं है कि वो एक ही साल में छह महीने में दूर हो जाने वाली समस्या है। इतने बड़े बड़े देशों संगठनों की बात कर रहे हैं, जो समस्याएं हैं देखिए आप, पिछले पचहत्तर साल से हमारे देश में गरीबी बेरोजगारी है और अगले पचहत्तर साल तक रहनी है, ये भी तय है। तो ऐसी समस्याएं तो है नहीं कि चुटकी बजाते साथ एक साल में कि दो साल में खत्म हो जाएंगी। अगले साल फिर समस्या है गंदगी, फिर संसाधन है, लेकिन अब हमारे पास पिछले साल का फीडबैक भी है। तो ये समस्या संसाधन तो इनपुट है ही, लेकिन अब ये फीडबैक भी इनपुट बन गया है। फिर एक प्रक्रिया हो, फिर एक आउटपुट मिले फीडबैक के आधार पे कि अच्छा जनता का सहयोग नहीं मिल रहा था तो हमको सुधार कर लें, या कोई उसको छोड़ के कोई दूसरी योजना, दूसरा अभियान, जो भी, फिर एक आउटपुट मिला, फिर लागू किया, फिर फीडबैक मिले, फिर वो इनपुट बना, और इस तरीके से ये प्रक्रिया पिछले सात साल से छह साल से चल रही है और हमने कहा चलती रहेगी। तो वही गरीबी के लिए सत्तर साल से योजनाएं बन रही हमारे देश में, अगले सत्तर साल तक बनेंगी, बेरोजगारी के लिए या उसी तरह से। तो फीडबैक की वजह से क्या होता है, ये प्रक्रिया हो जाती है स्वचालित, साइबरनेटिक। अगर फीडबैक ना मिले तो प्रक्रिया इनपुट से शुरू होगी और आउटपुट पे जाके समाप्त हो जाएगी। हमें फीडबैक ही नहीं मिलेगा तो पता ही नहीं लगेगा कि वो जो आउटपुट है वो कितना सफल हो पा रहा है या नहीं हो पा रहा है। और फीडबैक मिल जाता है, उसके अकॉर्डिंग हम रिफॉर्म ट्रांसफॉर्म कर पाते हैं ताकि बेहतर ढंग से परफॉर्म कर सके। तो प्रक्रिया स्वचालित हो जाती है। और चूंकि देखिए यहां ये, ये बताना चाह रहा है कि कोई भी संगठन या प्रशासन निर्वात में, वैक्यूम में काम नहीं करता है, सबका एक परिवेश है, उसी परिवेश के संदर्भ में प्रशासन अपने काम कर रहा है, गतिविधियां संचालित कर रहा है। ऐसी स्थिति में अगर हम परिवेश को इग्नोर करने की गलती कर देंगे तो कभी भी हम संगठन और प्रशासन के स्वरूप को नहीं समझ पाएंगे, ना उसकी कार्यकुशलता को सुनिश्चित कर पाएंगे। तो परिवेश का अध्ययन अत्यंत आवश्यक है। और लास्ट विशेषता देख रहे हैं सिनर्जी। सिनर्जी का मतलब क्या है वो यहां नीचे देख रहे हैं आप। एस है सिस्टम, ओ है आउटपुट।
तो यहां लिखा है एसओ मतलब output of system is greater than, बड़े का चिन्ह लगा है तो is greater than system one output plus system two output plus system three output plus number of system output. Hindi में कहें तो सिनर्जी का मतलब है एक व्यवस्था का निर्गत मतलब आउटपुट उसकी उपव्यवस्थाओं के निर्गत के कुल योग से ज्यादा होता है। एक व्यवस्था का निर्गत उसकी उपव्यवस्थाओं के निर्गत के कुल योग से ज्यादा होता है। System output is greater than मतलब व्यवस्था का निर्गत ज्यादा। सिस्टम वन के आउटपुट, सिस्टम टू मतलब सब सिस्टम कह दें इनको, तो उपव्यवस्थाओं के निर्गत के कुल योग से। इसलिए भी इसका कहना है कि किसी व्यवस्था की जितनी उपव्यवस्थाएं हैं उन सबको एक साथ लेकर चलना जरूरी है, उन सबका एक साथ अध्ययन करना जरूरी है। क्या मतलब है इस बात? इसका कहना है कि अगर आप संगठन की संरचना और तकनीक को कार्यकुशल बनाएंगे, वैज्ञानिक विधियां, पद्धतियां जो भी, तो नो डाउट संगठन में उत्पादन बढ़ेगा, कार्यकुशलता बढ़ेगी। अगर आप व्यक्ति की फीलिंग्स को, इमोशंस को समझेंगे, उन्हें सेटिस्फाई करेंगे, नो डाउट संगठन की कार्यकुशलता बढ़ेगी। लेकिन लेकिन इसका कहना है कि अगर संरचना, तकनीक और व्यक्ति ये सब एक साथ कार्यकुशल होंगे तो इनके अलग-अलग कार्यकुशल होने का जो फायदा संगठन को मिल रहा था, ये जब एक साथ कार्यकुशल होंगे तो इनके पारस्परिक संबंधों का कुछ एडिशनल फायदा भी मिलेगा संगठन को। बात को थोड़ा और आसान करें, एक एग्जाम्पल से समझें इस बात को कि मान लीजिए जीएस एक व्यवस्था है, तो जीएस रूपी व्यवस्था में आप देखिए कितनी उपव्यवस्थाएं हैं। हिस्ट्री है, पॉलिटी है, ज्योग्राफी है, इको है, साइंस है, या और जो जो जीएस रूपी व्यवस्था की ये सब उप व्यवस्थाएं हैं। आपने हिस्ट्री पढ़ा, तैयार किया, अच्छा मान लीजिए 100 नंबर का तैयार हो गया, खूब अच्छा लिख के आए, आपको 40 नंबर मिले। जीएस में इतने ही मिल जाए, 100 में से 40 तो आप आईएएस बन जाए। 40-45% पे इंडिया टॉप कर जाते हैं लोग। तो आपने 100 की तैयारी करी, हिस्ट्री तैयार हुआ, खूब अच्छा लिखे, 40-42 नंबर मिले आप। आपने पॉलिटी तैयार किया, 100 नंबर का तैयार हुआ, खूब अच्छा लिखा, तो फिर 40 मिले आप। लेकिन सिनर्जी का कहना है कि जब हिस्ट्री और पॉलिटी आप दोनों एक साथ तैयार कर लोगे तो आपको 40 और 40 80 नहीं बल्कि 90 मिलेंगे। ये है सिनर्जी। क्या अकेला हिस्ट्री तैयार किया, 100 की तैयारी हुई, 40 मिले। अकेला पॉलिटी तैयार किया, 100 की तैयारी हुई, 40 मिले। लेकिन जब हिस्ट्री और पॉलिटी दोनों तैयार हुए एक साथ तो 40 और 40 80 नहीं, फिर आपको 90 मिलेंगे। क्यों ऐसा? क्योंकि आप इतिहास से जोड़ोगे संविधान को, राज व्यवस्था को, और संविधान से जोड़ोगे आप इतिहास को। रेगुलेटिंग एक्ट हो, चाहे अठारह सौ सत्तावन अट्ठावन का सत्ता का हस्तांतरण हो, चाहे 1861 का अधिनियम हो, चाहे 1935 का अधिनियम हो, तो 1935 के अधिनियम के प्रावधान क्या थे आप देखिए, ये हिस्ट्री का भी पार्ट है और ये पॉलिटी का भी पार्ट है। अगर आपको हिस्ट्री की समझ नहीं है, 1935 के अधिनियम के प्रावधान रटने पड़ेंगे आपको, लेकिन वो प्रावधान क्यों लाए गए थे वो आप नहीं समझ पाओगे अगर आपको इतिहास की जानकारी नहीं है।
पॉलिटी पढ़ लो आप, पॉलिटी में 1935 का अधिनियम पढ़ लो आप, उसके प्रावधान। लेकिन अगर जैसा हमने कहा हिस्ट्री की जानकारी नहीं है तब रटने पड़ेंगे वो प्रावधान, और हिस्ट्री की जानकारी होगी तो, तो समझ पाओगे कि क्यों अंग्रेजों ने नरेंद्र मंडल की व्यवस्था करी थी या और जो जो प्रावधान थे तो क्यों हुए थे वो। और खुद सोच के देखो, एक आंसर आप लिखो कि जिसमें वो प्रावधान तो रटे रटाए लिखा हो, लेकिन क्यों हुआ था वैसा उसकी समझ ना हो, और दूसरा आंसर लिखो जिसमें उस समझ के साथ आंसर लिखो कि ऐसा क्यों हुआ था, नंबर किसमें ज्यादा मिलने चाहिए आपको, खुद आप ही बता दो। तो केवल पॉलिटी तैयार किया आपने, 1935 का एक्ट लिखा, तब 10 में से आपको कितने नंबर दिए जाने चाहिए। और जब हिस्ट्री की भी समझती आपको और तब आपने 1935 का अधिनियम लिखा, तब आपको कितने नंबर, खुद आप ही दोनों आंसर लिख के देख लो, दोनों में अंतर होगा कि नहीं होगा। दोनों आंसर, एक बिना हिस्ट्री की नॉलेज के लिखो आप 1935 और दूसरा हिस्ट्री की नॉलेज के साथ लिखो आप 1935, अंतर होगा कि नहीं होगा। तो मतलब केवल पॉलिटी पढ़ा है तो 10 में से 4 नंबर मिलेंगे, लेकिन हिस्ट्री भी पढ़ा है तो उस, उस आंसर में 10 में से फिर 5 और 6 हो जाएंगे कि नहीं हो जाएंगे। अब वो ऐसे समझ में नहीं आएगा, ऐसे तराजू में तौल के हो सकता नहीं दिखे कि कैसे ये 4 के 5 हो गए, लेकिन होगा ऐसा कि नहीं होगा। आपके आंसर की डेप्थ बढ़ेगी, आपकी समझ ब्रॉड होगी और स्वाभाविक सी बात है वो चीजें आंसर में वो आपके बोलचाल में झलकेंगी और दिखेंगी। तो फिर वो 40 और 40 80 नहीं होगा, वो 90 हो जाएगा। यही है सिनर्जी कि सिस्टम आउटपुट हमेशा ज्यादा होता है सब सिस्टम के आउटपुट के कुल योग से। इकोनॉमी भी तैयार कर लोगे, ज्योग्राफी भी तैयार कर लोगे, 100 का तैयार हुआ, 40 मिले, लेकिन ये 40 40 120 नहीं बल्कि 140 हो जाएंगे फिर। तो हमेशा जो फिर कहावत है कि 1 और 1 2 नहीं बल्कि 1 और 1 11, 2 और 2 5, पीछे भी चर्चा कर रहे थे वही बात यहाँ कि संगठन में ही ताकत, सिनर्जी है, सबको एक साथ लेके आप चलेंगे तो उनकी जो म्यूचुअल डिपेंडेंसी है वो एडिशनल फायदा मिलता है। तो इसलिए भी इसका कहना है कि संगठन के जितने तत्व हैं उन सबको एक साथ लेके चलिए। मैथ आप सबने 10 12 तक तो पढ़ी होगी, अभी भी कई लोगों ने। उसके बाद देखिए एक मैथ का एग्जाम्पल देखें, 10 को अगर हम व्यवस्था मान लें तो देखिए दस रूपी व्यवस्था का निर्माण पांच प्लस तीन प्लस दो इन तीन उप व्यवस्थाओं से मिलके हुआ है। दस बराबर पांच प्लस तीन प्लस दो, लेकिन जैसे ही हम दस का स्क्वायर करेंगे वैसे हो जाता है ग्रेटर देन की नहीं। दस बराबर है पांच प्लस तीन प्लस दो, लेकिन दस का स्क्वायर बराबर नहीं है पांच के स्क्वायर प्लस तीन के स्क्वायर प्लस दो के स्क्वायर से। अब लगाइए आप दिमाग की कैसे हो गया ऐसा, ऊपर था बराबर और सबके ऊपर ही तो हमने इतना ही तो किया, दो दो तो चारों पे तो लगा है दो दो ऊपर, फिर क्यों बराबर नहीं हो रहा है अभी? ऐसा क्या हो गया ऐसा अनोखा यहाँ हुआ है कुछ कि नहीं हुआ है? है कोई जवाब आज तक इसका कि क्यों हुआ है ऐसा कि दस बराबर तो था पांच प्लस तीन प्लस दो, और चारों संख्याओं पे ही हमने इतना किया है कि सबके ऊपर दो दो लिख दिया है, लेकिन अब बराबर नहीं है, वो क्यों हो गया है ऐसा? यही है सिनर्जी कि दस का स्क्वायर ग्रेटर देन है पांच के स्क्वायर प्लस तीन के स्क्वायर प्लस दो के स्क्वायर से, जबकि दस बराबर था पांच प्लस तीन प्लस दो। तो सिनर्जी इसको कहते हैं। तो इसलिए भी इस सिद्धांत का कहना है कि संगठन के जितने तत्व हैं हमें उन सबको एक साथ लेके चलना होगा, सबको एक साथ स्वस्थ और कार्यकुशल बनाना होगा, तभी हम संगठन और प्रशासन की कार्यकुशलता को सुनिश्चित कर पाएंगे। यही था व्यवस्था सिद्धांत, पांच छह उसकी विशेषताएं। निष्कर्ष यही है कि चीजों को तोड़ मरोड़ के नहीं देखिए, संगठन के जितने पक्ष जितने तत्व हैं सबको एक साथ लेके चलिए, तभी वास्तव में संगठन और प्रशासन कार्यकुशल हो पाएंगे। सकारात्मक पक्ष, नकारात्मक पक्ष और वर्तमान समय में प्रासंगिकता। विशेषताएं देखी ली, सकारात्मक पक्षों की बात हमने करी ली, शुरुआत ही वहीं से करी हमने। देखिए वही पॉइंट है कि ये संपूर्ण एवं समग्र सिद्धांत है, चीजों को तोड़ मरोड़ के नहीं देखता है, सबको एक साथ लेके चलने की बात करता है, मतलब ज्ञान की अखंडता पे बल देता है। आधुनिक है, व्यापक है, स्वीकृत और मान्य है। तो शुरुआत ही हमने देखी यहीं से करी है क्लास, और विशेषताओं में देख सकते हैं हम ये सारी बातें। पीछे के सारे सिद्धांतों को इसने आपस में जोड़ दिया है। इसमें टेलर भी आ गए, बेवर भी आ गए, मेयो भी आ गए, बर्नार्ड भी आ गए, सब आ गए हैं। क्योंकि इसका बस इतना कहना है कि जितने तत्व हैं सब एक साथ जरूरी है, सबका अपना महत्व है, सबकी परस्पर निर्भरता है।
परिस्थितियों के प्रभाव का अध्ययन कर रहा है तो इकोलॉजिकल अप्रोच है, पारिस्थितिक दृष्टिकोण है, अच्छी बात है। और प्लस वो जो इनपुट प्रोसेस आउटपुट प्रक्रिया की बात कर रहा है, वो निर्णय निर्माण का सबसे वैज्ञानिक तरीका है कि हमें पता हो कि समस्या क्या है, कितने हमारे पास संसाधन हैं, जितनी चादर उतने पैर फैलाना, उसको ध्यान में रखते हुए एक प्रक्रिया हो, एक आउटपुट मिले, लागू करें, फीडबैक के अकॉर्डिंग सुधार संशोधन करें, सबसे बेहतर तरीका होता है निर्णय लेने का। उसी की बात की है इसने। तो साइंटिफिक डिसीजन मेकिंग प्रोसेस या वैज्ञानिक निर्णय निर्धारण पर बल देता है। तो सकारात्मक पक्ष है ये। कुछ कमियां तो पीछे ही मैंने बताया था कि जैसे जैसे हम प्राचीन से आधुनिक की तरफ बढ़ते हैं वैसे वैसे कमियां कम होती जाती हैं, लेकिन एब्सोल्यूट दुनिया में कुछ नहीं है, कहीं ऐसा नहीं है कि हंड्रेड परसेंट केवल पॉजिटिव ही हो, निगेटिव कुछ नहीं। तो दूसरा पक्ष थोड़ा बहुत तो होता ही है, तो फिर कुछ कमियां यहां भी लिखी हैं। सबसे बड़ी कमी जो आलोचना की गई है कि यह अमूर्त और अव्यावहारिक सिद्धांत है, और इसीलिए दूसरा पॉइंट कि इसके आधार पर किसी सिद्धांत का विकास किसी विद्वान का योगदान नहीं है। मैंने तो सिनर्जी को इतना सोचा, इतने एग्जाम्पल देके आपको समझा दिया कि अब हर आदमी को समझ में आ गया होगा कि सिनर्जी का मतलब क्या है। अदरवाइज अदरवाइज आप देखिए कि एहसास करेंगे तो समझ पाएंगे सिनर्जी, अदरवाइज नहीं कि कैसे चालीस और चालीस नब्बे हो जाएंगे। ये फीलिंग की बात है, ये एहसास की बात है, ये तराजू में रख के तौलने वाली बात नहीं है। हमने तो आपको तराजू में तौल के भी बता दिया कि दस बराबर पांच प्लस तीन प्लस दो, लेकिन दस का स्क्वायर अदरवाइज। जो फील कर सकता है, जो एहसास कर सकता है, वो सिनर्जी को समझ पाएगा कि चालीस चालीस नब्बे कैसे होगा। लेकिन जो तराजू में रख के तौल के देखना चाहेगा कि नहीं हमें तो बताओ कैसे हो गया नब्बे, तो फिर उसके लिए कोई जवाब नहीं होगा। अमूर्त है ये। और इसीलिए कहा गया कि अब व्यावहारिक इम्प्रैक्टिकल है, लागू कैसे करें इसको, जब बात क्लियर होगी तब तो। और इतनी अमूर्त बात आप कर रहे हो, और यही कारण है कि इसके आधार पर किसी विद्वान का योगदान नहीं है। शुरू से आज तक देखिए, वैज्ञानिक प्रबंध टेलर का योगदान, नौकरशाही बेवर का योगदान, मानव संबंध मेयो का योगदान, व्यवहारवाद बर्नार्ड का योगदान, व्यवस्था सिद्धांत। शुरू में ही हमने बता दिया कि हम किसी का योगदान नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि है ही नहीं तो क्या पढ़ेंगे। व्यवस्था सिद्धांत की मान्यताओं के आधार पर किसी विद्वान का योगदान नहीं है। छोटा मोटा सा एक आध किसी ने कुछ जो कहा है थोड़ा बहुत बर्नार्ड ने वो सहकारी व्यवस्था कह दिया तो वो ऑलरेडी हमें पता है।
अदरवाइज एज सच पूरी थ्योरी देखें कि जो व्यवस्था की मान्यताओं को ध्यान में रखते हुए किसी ने पूरे अपने व्यापक विचार दिए हों, टेलर या वेबर टाइप, उस तरह से नहीं है, क्योंकि अमूर्त और अव्यवहारिक है, समझना आसान नहीं है, चीजें सबके लिए नहीं है संभव समझ पाना। तीसरा देखिए, अध्ययन की विषय वस्तु बहुत व्यापक है, सबको साथ लेके चलने की बात कर रहा है, और सबको साथ लेके चलने के चक्कर में कई बार क्या होता है कि मूल विषय वस्तु से ही भटकाव हो जाता है और उसी का परिणाम अगला है कि शैली फिर वर्णात्मक ज्यादा हो जाती है। क्यों हमने जीएस का एग्जाम्पल दिया आपको जानबूझ के? वास्तव में जीएस व्यवस्था है। जीएस और ऑप्शनल की तुलना कीजिए आप, जो अंतर जीएस और ऑप्शनल का है वही अंतर है यहाँ टेलर, वेबर और व्यवस्था का। पबएड है टेलर या वेबर या मेयो, मतलब कोई भी एक पर्टिकुलर थिंकर, और जीएस है व्यवस्था। जीएस में history, geography, polity, science, economy, IR, current, UPSC और यूपी की बात करें तो और उसमें दस चीजें, एथिक्स, डिजास्टर मैनेजमेंट, तो सोशल जस्टिस, तो इंटरनल सिक्योरिटी, तो ये तो वो। दायरे कितने व्यापक हैं, और उन दायरे व्यापक होने का परिणाम क्या होता है? सर्किल आप देखिए जितना बड़ा करते हैं आप, सेंटर पॉइंट से ध्यान उतना दूर होता है कि नहीं होता है। जीएस का सर्किल कितना बड़ा है ऑप्शनल से अगर कंपेयर करें तो, तो ऑप्शनल में सिलेबस लिमिटेड है, फिक्स है, आप भटकाव नहीं होता है, डेप्थ स्टडी कर पाते हैं तो हर चीज की एनालिसिस होती है, अप्रोच एनालिटिकल ज्यादा होती है क्योंकि कम चीजें हैं, तो कम चीजें हैं तो हर चीज की गहराई नाप लीजिए आप। ऑप्शनल में आप हिस्ट्री पढ़ते हैं तो आठ महीना और जीएस में हिस्ट्री पढ़ाया जाता है तो डेढ़ से दो महीना। क्या अंतर हो गया दोनों में, खुद सोच के देख लीजिए। सिलेबस लगभग सेम है, ऑप्शनल में भी इंडियन एंड वर्ल्ड हिस्ट्री और जीएस में भी वही लिखा है। ऑप्शनल में आठ महीना और जीएस में दो महीना, तो अंतर यही तो है कि ऑप्शनल में कुएं जैसी गहराई तक जाते हैं, हर चीज की डेप्थ एनालिसिस होती है, और जीएस में बस तालाब जैसा वो सतही होता है कि फैलाए चौड़ा में तो बढ़ गया वो, लेकिन गहरा नहीं है उतना। तो ऊपर ऊपर सुपरफिशियल सतही अध्ययन करके आगे बढ़ जाइए, क्योंकि हर चीज की डेप्थ में जाएंगे छह साल में जीएस कंप्लीट नहीं होगा।
तो यही फिर अंतर हो जाता है। भटकाव का डर होता है जीएस में, देखिए आप, फिर भी यूपीएससी ने या यूपी बिहार स्टेट में अब काफी कुछ डिफाइन हो गया है सिलेबस, प्री में अभी नहीं है। प्री में बस इतना ही लिखा है कि भारतीय अर्थव्यवस्था या भारतीय संविधान और राज व्यवस्था, बस अब समझ में नहीं आता कि क्या पढ़ें और क्या छोड़ें। सौ क्वेश्चन प्री के होते हैं, पच्चीस क्वेश्चन भी कोई सीना ठोक के कह दे कि आई हम पढ़ के आए हैं घर से, या पढ़ाने वाला कह दे कि हाँ ये देखो क्लास नोट्स में ये पढ़ाया हमने, वो हिस्ट्री पॉलिटी में ठीक है, जो ट्रेडिशनल क्वेश्चन है तो हो, अदरवाइज उसके अलावा बाकी तो तुक्के ही मानने पड़ते हैं कि नहीं। इसीलिए कि सिलेबस इतना व्यापक है, सर्किल इतना बड़ा है कि सेंटर पॉइंट से ध्यान भटकने का डर उतना ज्यादा है। जीएस में जो पढ़ते हैं वहां से कभी प्रश्न नहीं पूछा जाता, और जहां से प्रश्न पूछा जाता है वो कभी पढ़ते नहीं। इसीलिए कि इतने व्यापक दायरे हैं कि सब जितना पढ़ो फिर भी वो कमी है। पढ़ाने वाले की भी लिमिट है और आपकी भी लिमिट है कि भैया हमने कहा छह साल तक ना आप पढ़ोगे ना कोई पढ़ाएगा, और छह महीने में खत्म करना है तो स्वाभाविक सी बात है कि छह महीने में तो दुनिया का सीमित विकीपीडिया नहीं बना देगा, वो उतना ही ज्ञान देगा छह महीने में। अब फंस गया तो अच्छी बात, और नहीं फंसा तो भी अच्छी बात। इतने व्यापक दायरे जब हो जाते हैं तो दिक्कतें होती हैं। व्यवस्था के साथ भी हुआ, सबको एक साथ लेके चलो, बस हमें नहीं पता कि पांच तत्व की पचास तत्व, सबको साथ, तब सबको साथ लेके चलने के चक्कर में ही तो देखो एक सौ चालीस करोड़ आबादी है, एक को खुश करती है सरकार तो दूसरा, और दूसरे को खुश करती है तो ये नौटंकी चलती रहती है। तो टेलर वेबर के साथ इस लिहाज से अच्छी बात थी कि वो अगर एक चीज पे फोकस कर रहे थे तो कम से कम उसकी जड़ से लेके टॉप तक सब चर्चा करी, सब एनालिसिस करी। ये सबकी बात कर रहे हैं और सबको साथ लेके चलने के चक्कर में कुछ नहीं मिलने वाली स्थिति हो जाती है। तो ये इसकी कुछ कमियां हैं, उसी से जुड़ी ही और एक दो कमियां लिखी हैं कि अब इतनी व्यापक थ्योरी है, इतनी अमूर्त है, आम आदमी के समझ की बस की बात है नहीं है, उतने योग्य आपको लोग चाहिए हैं जो इस थ्योरी को समझ पाएं, लागू कर पाएं। इतनी व्यापक है, उतने आपको रिसोर्स चाहिए, उतना समय चाहिए कि इसको लागू कर पाएं आप। तो ये कुछ कमियां की गई हैं। लेकिन फिर भी आप देखेंगे भले अमूर्त और अव्यावहारिक कह के कुछ विद्वानों ने इसकी आलोचना की, लेकिन उसके बाद भी सच्चाई है ये कि वास्तव में अगर हमें संगठन और प्रशासन को कार्यकुशल बनाना है वास्तव में हम जीवन में कहीं सफल होना चाहते हैं तो सच्चाई है कि हमें व्यवस्था सिद्धांत को अपनाना होगा। प्रासंगिकता में पॉइंट दो तीन चार दिख रहे हैं, छोटी सी ही थ्योरी आप देख रहे हैं, बस उदाहरणों के द्वारा आप जितनी व्याख्या करें उस चीज की। जो मूल मुद्दा है कि व्यवस्था की जितनी उपव्यवस्थाएं हैं सबको एक साथ लेकर चलना जरूरी है। थोड़ा सा अगर यहां से हटके आपके व्यक्तिगत जीवन की बात करें, देखिए सिविल सेवा परीक्षा ये भी अपने आप में व्यवस्था है। सिविल सेवा परीक्षा चाहे वो यूपीएससी की हो चाहे स्टेट सर्विस की, इसे अगर हम व्यवस्था मान लें तो देखिए इसकी तीन उपव्यवस्थाएं हैं, प्री, मेंस और interview. और देखिए ये थ्योरी लागू है वहां। केवल प्री पास करके आप IAS पीसीएस नहीं बन सकते, केवल मेंस पास करके नहीं, बल्कि तीनों का एक साथ स्वस्थ और कार्यकुशल होना जरूरी है। तीनों का अपना महत्व है। प्री पास नहीं करोगे तो मेंस में बैठ ही नहीं पाओगे, लेकिन केवल प्री पास करके भी जग नहीं जीत पाओगे, जंग नहीं जीत पाओगे। मेंस में interview में एक नंबर से भी सिलेक्शन रह जाएगा तब भी ऐसा नहीं है कि आपको पीसीएस की जगह कोई टीचर या कोई दूसरी नौकरी मिल जाएगी कि चलो भैया। तो तीन उपव्यवस्थाएं हैं, तीनों का एक साथ स्वस्थ और कार्यकुशल होना जरूरी है। ऐसा भी नहीं होता कि इस साल प्री पास हो जाओ तो ग्रीन कार्ड होल्डर हो जाओगे कि आगे अब प्री में दोबारा नहीं बैठना पड़ेगा, अगले बार सीधा मेंस देने का मौका मिलेगा, ऐसा भी नहीं है। एक नंबर से भी interview के बाद लौट आओगे तो फिर जीरो से चढ़ाई शुरू करनी पड़ेगी और पता पड़ा कि दूसरी बार प्री में ही पास नहीं हो पाते हो। तो है व्यवस्था सिद्धांत की नहीं कि तीन उपव्यवस्थाएं हैं, जब तक तीनों एक साथ स्वस्थ और कार्यकुशल नहीं होंगी तब तक पर्पस सॉल्व नहीं होगा। प्री को व्यवस्था मान लें तो देखिए जीएस और सी सेट, या चलिए नहीं है जहां सी सेट जीएस ही है, जहां है सी सेट तो जीएस और सी सेट दो व्यवस्थाएं हैं। यूपीएससी में आज हिंदी मीडियम की सबसे बड़ी समस्या क्या है कि जीएस में तो साठ बासठ पैंसठ क्वेश्चन सही करा है, सी सेट में पच्चीस भी सही नहीं हो पा रहे हैं अस्सी में से।
दोष हिंदी मीडियम को दे रहे हैं, लेकिन वास्तव में देखिए तो प्री पास नहीं हो रहा है, वहां कहां मीडियम का चक्कर होता है। और या चक्कर है तो लोग कहते हैं कि ऑप्शनल में नंबर नहीं आ रहा है, ऐसा वैसा। अरे भैया ये तो देखो कि दिया कितने लोगों ने एग्जाम है, मेंस फाइनल सिलेक्शन नहीं है यूपीएससी हिंदी मीडियम में, क्यों नहीं है? जरा ये तो देखो कि प्री में पास कितने हुए हैं पहले, वहीं से तो देख लो। और प्री में पास नहीं हुए तो क्यों पास नहीं हुए? अब सी सेट की वजह से आप प्री पास नहीं करो, दोस्त दो की हिंदी लिटरेचर अच्छा नहीं है, कि पब एड अच्छा नहीं है। अब भैया प्री पास होगे, मेंस लिखोगे, तब तो अच्छा बुरा का डिसीजन होना चाहिए। हिंदी मीडियम में रिजल्ट नहीं है तो रिजल्ट क्यों नहीं है? 80 में से 27 क्वेश्चन ठीक नहीं कर पा रहे लोग सी सेट के, अच्छे खासे बीटेक इंजीनियर फेल हो जा रहे सी सेट। तो, तो अगर दो उपव्यवस्थाएं हैं जीएस और सी सेट, तो दोनों का स्वस्थ और कार्यकुशल होना जरूरी है। जीएस को व्यवस्था मान लें तो पहले ही मैंने बताया history, geography, polity, science, economy सब उसकी उपव्यवस्थाएं हैं। जब तक सब स्वस्थ और कार्यकुशल नहीं हो काम नहीं होता। अक्सर आप इस रणनीति पे चलते हैं और हमेशा मैं मना करता हूं कि हिस्ट्री पॉलिटी खूब पढ़ लेते हैं, 40 क्वेश्चन तो तय हैं, 40 में से पूरे 40 सही कराएंगे, इकोनॉमी समझ में नहीं आ रहा तो छोड़ देते हैं। और मैं हमेशा कहता हूं कभी इस तरह की गलती नहीं करना है। व्यवस्था सिद्धांत है कि आप दो छोड़ोगे, दो को अच्छा करोगे, वही टेलर बेवर होके रह जाओगे, कभी उद्देश्य पूरा नहीं होगा। आपको सबको साथ लेके चलना पड़ेगा। हिस्ट्री भी अपने हिसाब से बेस्ट करो और इकोनॉमी भी जितना कर सकते हो उतना करो। कितने भी बड़े हिस्टोरियन बन जाओगे तब भी 20 में से 20 क्वेश्चन सही नहीं कर पाओगे हिस्ट्री के। पेपर सेट करने वाले को भी बिना आंसर बताए 10 दिन बाद पेपर दे दिया जाए तो 10 गलत कर देगा वो भी। कि अरे हमने क्या सोच के क्या कूट दिए थे, क्या किया था और क्या सही आंसर था, वो भी 10 दिन बाद गलत कर देगा 10। तो कितने बड़े विद्वान हो जाओ आप, संविधान विद हो जाओ, कहो कि नहीं पॉलिटी में कुछ भी पूछ लो हम 20 में से 20, तो नहीं होता संभव। तो हिस्ट्री में भी 20 में से चलो 15 हो जाएंगे सही, 16। इकोनॉमी भी ऐसा नहीं है कि थोड़ा बहुत पढ़ोगे तो 20 में से 5 सही नहीं कर पाओगे। लेकिन ये सोचो कि हिस्ट्री में 20 में 20 कर देंगे और इकोनॉमी छोड़ देंगे, तब तो आप ही नहीं हो इतने बड़े 30 मार्क का यूपीएससी ऐसी मूर्ख नहीं है।
समझते हैं लोग अपने आप को बड़ा तीस मार्क तो वही तीस मार्क ही फिर निकल जाती है बाद में कि दो खूब अच्छा कर लेते हैं, दो छोड़ देते हैं। प्री के मास्टर हो जाए मीन्स का ही पता नहीं है। जीएस खूब पढ़ लें, दूसरे सी सेट का आता पता नहीं है। आजकल लोग ट्रेडिशनल सब्जेक्ट हिस्ट्री ज्योग्राफी पढ़ रहे हैं, एथिक्स का पता ही नहीं है, इंटरनल सिक्योरिटी आता ही पता नहीं है। तो नहीं, आप इस तरह की रणनीति को लेकर कभी जीवन में सफल हो सकते हैं। हमेशा यही व्यवस्था सिद्धांत की संपूर्ण और समग्र सबको साथ लेके चलने वाली अप्रोच होनी चाहिए। तो व्यावहारिक जीवन की सफलता के लिए जरूरी सिद्धांत है। अब वापस लौटे संगठन प्रशासन, तो बस केवल उदाहरण है। सबसे बड़ा मुद्दा वही है कि व्यवस्था की उपव्यवस्थाओं की पारस्परिक निर्भरता। दो यहाँ एग्जाम्पल लिखे हैं, एक एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म, एक प्रशासनिक सुधार। प्रशासनिक सुधार और कार्मिक प्रशासन। कार्मिक प्रशासन मतलब संगठन में कार्यरत कार्मिकों के भर्ती प्रशिक्षण का अध्ययन। कार्मिक प्रशासन को अगर व्यवस्था मान लिया जाए तो कार्मिक प्रशासन रूपी व्यवस्था आप देखेंगे भर्ती, प्रशिक्षण, पदोन्नति, वेतन जैसी कई उपव्यवस्थाओं से मिलके बनी है। बिल्कुल यही थ्योरी वहां हम देखते हैं कि भारतीय कार्मिक प्रशासन की एक सबसे बड़ी समस्या है कि हम वही टेलर वेबर होके रह गए हैं, हमने व्यवस्था सिद्धांत को फॉलो नहीं किया है। भर्ती को आधुनिक बनाते हैं तो प्रशिक्षण पर ध्यान नहीं देते हैं, प्रशिक्षण को सुधारते हैं तो वेतन पुराने जमाने के चले आ रहे हैं। वेतन ठीक कर दिया है, उसे निष्पादन मूल्यांकन से नहीं जोड़ा है। मतलब बात वही कि जितने तत्व हैं सबको एक साथ लेकर नहीं चलते हैं। वेतन बढ़ाएंगे तो सबके बढ़ जाएंगे, नहीं बढ़ेंगे तो किसी के नहीं बढ़ेंगे। अब चाहे उसमें आप ईमानदार हो और चाहे आप बेईमान, चाहे आप ईमानदारी से पूरा नौ से छह ऑफिस में काम कर रहे हो और चाहे आप मक्कारी, बढ़ेंगे तो सबके और नहीं बढ़ेंगे तो किसी के नहीं। मतलब हमने निष्पादन मूल्यांकन और वेतन का कोई लिंक आपस में नहीं किया है कि हाँ इसका बढ़ेगा और इसका नहीं बढ़ेगा क्योंकि ये ईमानदार है, ये बेईमान है। बढ़ेगा तो सबका और नहीं तो किसी का नहीं। सबसे बड़ी समस्या है भारतीय कार्मिक प्रशासन की कि कार्मिक प्रशासन रूपी व्यवस्था की जितनी उपव्यवस्थाएं हैं सबको एक साथ लेके हम नहीं चलते, नहीं हो पा रहे सब।
प्रशासनिक सुधार को व्यवस्था मान लें तो प्रशासनिक सुधार रूपी व्यवस्था की तीन उप व्यवस्थाएं हैं, संरचनागत सुधार, प्रक्रियागत सुधार और व्यवहारगत सुधार। और अगेन हम देखते हैं कि भारतीय प्रशासनिक सुधारों की सबसे बड़ी कमी है कि हम उन तीनों को एक साथ लेके नहीं चलते। संरचनागत सुधार करते हैं तो प्रक्रिया नहीं सुधारते, संरचना और प्रक्रिया सुधारते हैं तो कार्मिकों की सोच या व्यवहार फिर भी नहीं बदलता, वो वही पुराने जमाने वाला बना हुआ है। भारत में आरटीआई, सिटीजन चार्टर बहुत सफल नहीं है, कारण यही है कि हमने संरचना और तकनीक तो सुधारने पर ध्यान दिया लेकिन व्यवहार नहीं सुधार पा रहे हम। तो वो व्यवस्था सिद्धांत का अभाव है कि तीन तरह के सुधार हैं, तीनों एक साथ नहीं कर रहे हम, एक कर रहे तो दूसरे को छोड़ दे रहे, दो कर रहे तो तीसरे को छोड़ दे रहे, नहीं मिल रही सफलता। तो यही प्रासंगिकता है व्यवस्था सिद्धांत की। ऐसे एग्जाम्पल तो प्रशासनिक सुधार का एग्जाम्पल कोट कर दें, कार्मिक प्रशासन का एग्जाम्पल कोट कर दें, और निवेश प्रक्रिया उत्पाद तो हमने कहा बिल्कुल वैज्ञानिक निर्णय निर्धारण है, जीवन के निर्णय, सरकार के निर्णय बिल्कुल उसी प्रोसेस से होते हैं और होने चाहिए कि समस्या क्या है, संसाधन कितने हैं, अब एक प्रोसेस हो, आउटपुट मिले, फीडबैक के अकॉर्डिंग सुधार संशोधन हो, होता है। निर्णय प्रक्रिया है ही वही आजकल भी। इकोलॉजिकल अप्रोच बताने की जरूरत नहीं है कि परिस्थिति के प्रभाव का अध्ययन हर जगह, वो तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद से हो ही रहा है, खुली प्रणाली आ ही गई है कि कोई भी संगठन निर्बाध में काम नहीं करता। जैसा देश वैसा वेश अगर नहीं होगा तो कोरोना है, ओमिक्रोन है, तो उसके अकॉर्डिंग सरकार के डिसीजन हो जाए, और नहीं है तो उसके अकॉर्डिंग पॉल्यूशन हो रहा है तो स्कूल बंद हो जाए, कम हो रहा पॉल्यूशन तो खुल जाए, तो हर जगह तो देखिए वही है पारिस्थितिक दृष्टिकोण। सिनर्जी, तो फिर मैंने इतने सारे एग्जाम्पल दिए कि कैसे चालीस और चालीस अस्सी नहीं बल्कि नब्बे होता है। सबको एक साथ लेके चलने का जो एडिशनल उनके संबंधों का फायदा है वो कैसे हमें मिलता है। तो ये प्रासंगिकता बस इसकी चर्चा कर सकते हैं। तो यही था व्यवस्था सिद्धांत या प्रणाली दृष्टिकोण, यही था पूरा प्रशासन के सिद्धांत या थ्योरीज ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। आज की क्लास यहीं तक। किसी को कुछ पूछना है तो पूछ सकते हैं। आप लोग कुछ पूछना है? क्लियर है सब? जो लोग online जुड़े हैं, कोई कुछ पूछना चाहता है तो पूछ सकता है।
कुछ नहीं पूछना तो चलिए आज यहीं रोक रहे हैं, कल आगे बढ़ाएंगे, अगला एक नया टॉपिक शुरू होगा। चलिए तो आज यहीं मीटिंग रोक रहे हैं, आप लोग छोड़ सकते हैं मीटिंग। धन्यवाद।